सूरत की सानिया हेमाद इंडस्ट्रीज में 10 दिन पहले लगी आग का मामला। एक कपड़ा गोदाम में आग लग गई थी और इठहत्तर लाख रुपए का कपड़ा सामान जलकर खाक हो गया था। इस आग की घटना में एक नया मोड़ आया है। पता चला है कि ये आग नहीं लगी थी, फैक्ट्री में काम करने वाले कर्मचारी ने आग लगाई थी। जब पुलिस इस आग लगने के मामले की जांच कर रही थी तो पुलिस ने सीसीटीवी में देखा कि एक आदमी यहां कपड़े के गोदाम में आग लगा रहा था। गोदाम मालिक के द्वारा कर्मचारियों को कम वेतन मिल रहे गोदाम में गुस्से में आके लगाई थी मजदूर ने आग। आग लगाते वक्त मजदूर के सीसीटीवी के सामने आए, फिर पुलिस ये देखकर भी चौंक उठी। आग की घटना में फैक्ट्री के मालिक को इठहत्तर लाख का नुकसान हुआ है, जिसमें पुलिस ने आग लगाने वाले मजदूर एजाज अहमद, जो सानिया हेमाद में रहता है, उसके खिलाफ अपराध दर्ज कर मजदूर एजाज को धर दबोच लेने की कवायद हाथ ली है।